बहुत सरी स्टूडेंट्स दा स्वाल हुंदा की एक्टिव एंड पैसिव संटेंस दे विच की डिफरेंस हैगा अगर तो अड़ा भी सेम क्वेश्चन हैगा तो एस वीडियो दे विच तो आनू इस क्वेश्चन दा आंसर मिलेगा So let's get started Active ये पैसिव संटेंस दोनों ही similar kind of sentences ने similar kind of meaning देने बट दोना दे विच एक डिफरेंस हैगा या जिसनों सामझेना साड़ली बहुँ ज़्यादा जियूरी हैगा Active ये पैसिव तोनों लग लग तरह दे स्ट्रक्चर ने और कॉमन ये गाल कही जांदी है कि अगर तो आनू अगर तुसी पैसिव वाइस सिखने हैगे ते तो आनू एक्टिव संटेंस ओने बहुँ ज़्यादा जिरूरी ने Obviously this is true up to some extent अगर तो आनू एक्टिव संटेंस हों देने ते possibly तुसी ज़्यादा पैसिव वाइस नूँ एजिली सिख सक दे So असी start कर दे है कि की difference हैगा active ये पैसिव वाइस सब तो पहला आप देख लिए कि active टेंस की हैगा एक एक एक्जांपल लेने और एक्जांपल दे जरीए संटेंदी कोशिश करांगे कि active ये पैसिव संटेंस देवेचे की फरक हैगा So एक्जांपल तुसी देख सकते हैं आसे एक एक्जांपल लिखी है मैं एक चिठी लिखता है इन्हों अगर आपा English चिकन वर्ड करिये ते आपा कह सकते हैं कि I write a letter इस संटेंस हैगा active आपा एक होर संटेंस बनाओने है चिठी मेरे द्वारा लिखी जांदी है इस संटेंस देवेच ते फर्स्ट संटेंस देवेच दिफरेंस की है फर्स्ट संटेंस दा मेनिंग भी होई है कि मैं चिठी लिखता है दूसरे संटेंस देवेच आपा लिखिया कि चिठी मेरे द्वारा लिखी जांदी है सो दोन्नों संटेंस देवेच मेनिंग जड़ा है तकरीवन सेम आपा सिंपली कैसे दे कि active पैसिव वाइस देवेच जड़ा मीनिंग होंदा है आल मोस्ट सिमिलर होंदा है बट difference होंदा है कि क्यों सानू active तो passive कनवर्ट करना पेंदा अगर जेना दा मीनिंग सेम हैगा सो अपा सिखते है सो फर्स्ट संटेंस हैगा I write a letter the second sentence is a letter is written by me सो डिफरेंस से थे की हैगा आपा सब तो पहला दिखना action की हो रहा दोनों संटेंस देवेच दोनों संटेंस देवेच action हो रहा लिखना बट जेड़ा first sentence है इस देवेच एस action नो करने वड़ा जो व्यक्ती हैगा या ओ अपा सब्जेक्ट वाली जगा दे उत्ते यूज कीता हो या सो सिंप्ली गल कैसा देया कि active sentence ओ संटेंस हो देया जे देवेच एक्शन जेड़ा या subject दे द्वारा प्रफॉर्म कीता जानदा है जे में कि ये sentence देवेच चिठी दे उत्ते action हो रहा एक्शन हो रहा लिखना और लिख कौन रहा है आई आई मिन्स की subject जेड़ा इत्ते सड़ा एक्शन नो प्रफॉर्म कर रहा होन अपा चाल देया है passive voice दे वेच passive voice दे वेच एही sentence है आया बट meaning change कर देता अपा हो थे की कीता की active sentence दे वेच एक्शन नो लेटर सीव कर दे प्यासिगा मिन्स की या एक्शन जेड़ा सड़ा लेटर दे उत्ते हो रहा है passive voice दे वेच जेड़ी चीज सड़ी active sentence दे वेच subject action नो रिसीव कर दी पैसिए ओनू आपा subject दे वेच ले एंदा एंड जेड़ा व्यक्ती action नो कर रहा सिगा ओनू आपा object वाली जगा दे उत्ते लागे या सो simply we can say active sentence ओ संटेंस हों दे या जेना sentences दे वेच सब्जेक्ट बलों action नो कीता जान दाया passive voice on the other hand passive voice दे ओन दा passive voice दे वेच साड़ा जेड़ा subject हों दाया ओ ओ हुंदाया जेड़ा subject द्वारा कीते जान दे action नो receive कर दाया उन्हों अपा subject वाली जगा दे लेख देया ते जेकर सब्जेक्ट जेड़ा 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 उस action नो कर रहा उन्हों कीते जोड़ना पैजे वेचे ते उसनों अपाँ भाए लगा के end दे वेच जड़ा लेख देने हा गया active sentence दे एक होर example लेलन नहीं है for example आम फिल्म देख रहा है हुन इस sentence दे वेच तुसी देख सकते एक्शन की हो रहा फिल्म देखना action हो रहा इस action नो कौन करदा प्या राम करदा प्या एक्टिव संटेंस दे वेच आपाजे में पहला दसे आ कि जो भी action sentence दे वेच होंदा आया उसनों subject दे द्वारा किता जानदा आया इसनों अपाँ एक active sentence कमागे अगर इसनों आपा passive voice convert करना अगर तुसी देखो कि action की हो रहा सेगा movie देखना देख्या किस नों जा रहा movie नों देख्या जा रहा देख्या कौन रहा राम तो की होना की movie नों आपा passive voice दे वेच जाके non-dual subject बना दना हैगा तो अपाँ लिखांगे the movie is watched by राम राम द्वारा movie देखी जान दी है तो दोना देख्या जड़ा साड़ा difference आ गया तो हून एथे simple जी गाले सामझ लेनी चाहिए दिया कि active sentence दी मा definition दी example दी नाल गरा तो active sentence ओ हो हुन देया जिना देख subject जड़ा doer हुन दा performer हुन दा जड़ा action नों कर दाया बटकि passive voice देख पैसिव वोईस देख साड़ा subject ओ हुना है जड़ा action नों receive कर दाया पैसिव वोईस देख कदे भी subject जड़ा action नों perform नहीं कर सकदा हमेशा ही receive करूगा तो एस ही का main difference active आते passive voice देख हुन आप अगर active and passive voice दे structure दी गल करिये ते active sentence दा जड़ा structure होंदा हो तुसी देख सकदे हैं कि subject subject केड़ा होना चाहिदा doer subject होना चाहिदा जड़ा किसे action नों perform कर रहा होगे especially active sentence देविच active sentence देविच subject तो दा doer होगा plus verb होगा according to sentence जेस तरह दा तुसी sentence present, past, future देविच बना रहे हो ओदे according verb ने decide होना प्लस वर्व दी थर्ड फॉर्म ने ही ओना होगा structure की होगा subject plus helping verb plus verb दी थर्ड फॉर्म plus object but दर दोना देविच डिफरेंस किया कि active sentence देविच तो अड़ा subject ओ होगा जड़ा action नों perform कर दा प्या but passive voice देविच कदी भी subject तो action नों perform नहीं कर सकदा एक ख्याल तुसी रखना हैगा so एही चीज़ें decide करना है so एक ऐसी केसी तरह decide करना भी subject doer होगे जा non doer होगे ऐसी decide करना है according to focus ऐसी केड़ी चीज़ें उते focus करना चाहने हो काम देव पर focus करना चाहने हो जा काम देव पर focus करना चाहने हो so एगर तुसी काम करने वाले देव उते focus करना चाहने हो तो तो अनू active sentence बनाओने दी जरूरत है अगर तुसी काम देव उते focus करना चाहने हो ना की काम करने वाले देव तो अनू passive voice बनाओने दी जड़ी जरूरत है पहनी हैंगी है। होन आपए डिसाइड करिया कि सानु कदों एक्टिव ते कदों पैसिव वा इस बनोना पहना है। वैल इस सारी चीज़ डपेंड कर दीया फोकस देवते। एक्चुली जदों भी आपा संटेंस बनोने हैं चाहें आपा किसे भी लेंगोई देवे संटेंस बनोने हैं। जेड़ी चीज सब्जेक्ट वाली जगाते पही हुंदी या फोकस ओदे उपर हुंदा है। मैं एक्जांपल दे तौर ते अगर गाल करां पी कदों हाओ टू डिसाइड वें टू यूज एक्टिव और पैसी बनोना ते कदों पैसी बनोना डिपेंड करदा फोकस दे उते तुसी किस चीज़ दे उते फोकस करना चाहने हूं। एगसांपल दे तो ओर ते तो अड़े दो फ्रेंड है और दो फ्रेंड तो आड़े नू बाइक चाहिँ दिया तो अड़े वाली और थो आड़ी बाइक लेड़ां कोण लेके गया। ते तुस्सी उत्हे कमागे कि मेरी बाइक राम लेके गया सो इथे focus जीड़ा या ओधो परसंस दे उत्य सेगा क्योंकि वो question जीड़ा पुछ रहा सी, पुछ रहा सेगा मिन्स कि कि दोनना दे विच्चों तेरी बाइक नो कौन लेके गया तो बाइक लेके गया राम, राम दे उत्ते focus है ना कि बाइक दे उत्ते focus हैगा तो उत्ते सड़ा sentence जिड़ा आया, focus राम नूँ करना, इसकर के राम नूँ सब्जेक्ट दे विच रखना पेना तो अगर सब्जेक्ट तो अड़ा action नूँ प्रफॉर्म करदा पे आया, तो अगर सब्जेक्ट तो अड़ा action नूँ प्रफॉर्म करदा ते sentence तो अड़ा होगा active की sentence बनेंगा, राम हैस टेकन माई बाइक, राम मेरी बाइक जड़िया ले गया है अगर अगर आपा passive voice दे वेच जाना होगे, पैसिव आइस दे वेच भी आपा एक example देने है फॉर एक example की तो अड़ी बाइक चोरी होगी है अगर जदो तुस्री पोलिस स्टेशन जाओंगे रपोर्ट ले खाऊन दे लिए तो अड़ा focus तो अड़ी बाइक ते होवेगा, जान उस चोर दे उते होवेगा जड़ा बाइक को ले गया अब्यसली तो अड़ा focus तो अड़ी बाइक होवेगी, तुसी ये कहूंगे कि मैंनो मेरी बाइक चाहिए दी है, मैंनो नहीं पताओ कौन ले गया ठीक है, तो अब अगर sentence बना मागे, तो अब्यसली तुसी कहूंगे कि मेरी बाइक चोरी होगी है होण इस sentence दे पच एक्शन के ने कीता, जैने एक्शन कीता होदा बन्दा ही नहीं, ना सानु होदा पता है साड़ा focus हैगा action जेड़ी चीज़ ने receive कीता action receive के ने कीता bike ने bike जेड़ी चोरी होई या और action किसे होर बंद ने कीता सो जदों साड़े को subject doer नहीं होंदा सानू passive voice बनोना पेंदा हुन इते sentence की बनूँगा my bike has been stolen मेरी bike चोरी हो चुकी है हुन जदों साड़े को non doer subject सोरी जदों साड़े को doer subject नहीं हैगा साड़ा sentence जेड़ा passive चिकनवर्ट होए ना सो सारी गाल अगर अगर अपना देखिए ते गाल जड़ी को हम के होंदी है focus दे होते तुसी जड़ी चीज़ दे होते focus करना चोनने हो उन्हों अपना subject वेच रखना चाहे तुह राइटिंग आल्स दे वेच कर दे है चाहे तुसी नॉर्मल लाइफ चे इंगलिश नू यूज़ कर दे है तुसी अपना focus दे according decide करना कि तो अन्हों sentence active बना होनदी जरूरता जहाँ passive बना होनदी क्योंकि subject वाड़ी चीज़ दे होते focus चेड़ा होनदा so normally जड़े या passive voice है गया active sentences तो बन दे है असी नूँ convert कर दे है जो कि मैं तो अन्हों अगली वीडियो दे वेच दसूँगा इस वीडियो दे वेच आपा एक होर example लेलाने है कि active and passive voice नूँ तांकि तो अन्हों होर थोड़ा जा clear हो जिए for example कि कोई शड़क टुटी हो या और तुसी जदो शड़क तो लांग रहे है आसी नौर्मल ये गल कर दे है कि शड़क जड़ी या बननी चाही दिया हुँँ ऐस मौक्के दे होते है असी कदी भी pirate फोकस नूँ कर दे कि शड़क नू कौण बनागे सौन नू workers दे उति सड़क ज़क न हुंदा साड़ा फोकस हुंदा रोड दे उति सो रोड अपने अपता बननी सकती साड़ा फोकस जड़ा volcano सो संटेंस की बनुगा की रोड जेडी या बननी चाहिए या पाइदी कमागे उन फोकस साड़ा है गा रोड दे उते ना की इस ची दे उते पि शड़क नू कौन बनाऊगा सो जड़ों साड़ा फोकस रोड दे उते है रोड कोई अक्षन नू परफॉर्म नहीं कर सकदा आपने आप कुछ भी नहीं कर सकदा रोड था एक नॉन डूर सब्जक्ट है सो इस साड़ा सब्जक्ट दे उते है पैसिव बन जूगा एक चीज हो रहा कि passive voice फिल हाल complete नहीं होया हैगा बहुत सारी या verbs इस तरह दिया असानों decide करना पेंदा कि केड़ी वर्ब दे नाल passive voice बढ़ना है केड़ी दे नाल नहीं बढ़ना है इमां next वीडियोच clear करूँगा इस वीडियोच आपा सिर्फ सिख्या अगर वीडियोच चंगी लग दिया प्लीज शेर करो वाकियें देना चैनल नो सबस्क्राइब यूर कर देना और होपफुली अगर कोई टॉपिक तो नहीं पता तो तो तुसी कमेंट कर सकते हो वीडियोच आडिली जरूर लाकिया हमांगा थांक्यू